दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने फोन में किसी भी एप पर टाइमर कैसे लगा सकते हैं, मलब जैसे कि आपके फोन में आप फेसबुक यूज़ करते होंगे, वाटसाप यूज़ करते होंगे, इसी टाइप से बहुत सारी एप यूज़ क इसके लिए आपको क्या करना है सबसे पहले आपको चले जाना है अपने फोन की सेटिंग्स में जैसे इस सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको मिलेगा इस टाइप का इंटरफेस यहां पर आपको नीचे की ओर करना है स्क्रॉल और नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे जब आप तो आपको एक option मिल जाता है यहाँ पर ये वाला digital well-being and parental controls का आपको इसा भी phone यूज करते हों Android का आपको सब में ये मिल जाएगा अगर आपको ये option नहीं मिल रहा है तो आप क्या करिए आप simply यहाँ पर लिख करके उपर सर्च कर लिजे ठीक है digital well-being इस टाइप से आप लिख करके सर्च करेंगे तो आपको ये option दिखा देगा digital well-being and parental controls का आपको इस पर क्लिक करना है आपको मिलेगा इस टाइप का interface अब यहाँ पर आपको क्या करना है आपको इसी पर क्लिक कर लेना है जो आपको time दिखाएगा और जैसे ही आप इस पर क् like माल लेते हैं कोई और Instagram पे आप timer लगाना चाहते हैं तो आपको simply इस पर क्लिक करना है इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको एक app timer का option मिलेगा आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप timer set कर सकते हैं जो भी आपको set करना है for example जैसे कि यहाँ पे इतना ही हम रहने 30 minutes ठीक है जितना भी आपको करना है आप कर लीजे set उसके बाद OK पे क्लिक कर दीजे तो यहाँ पर 30 minutes का timer इस टाइप से यहाँ से जो भी आप time set करेंगे लग जाएगा वो तो अब जब आप Instagram यूज करेंगे और जैसे 30 minutes हो जाएगा तो फिर आपका Instagram बंद हो जाएगा और यह next day फिर से renew हो जाएगा मतलब यह एक दिन के लिए timer है next day दूसरे दिन फिर से आपको 30 minutes मिलेंगे फिर से अगर 30 minutes Instagram जब आप यूज कर लेंगे तो आपको बता देगा मतलब आपका app जो है वो बंद हो जाएगा तो इस टाइप से आप किसी भी app पर यहाँ पर timer लगा सकत पर यहँ लगार